दोस्तों, आज की ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल बनने वाली है। अगर आप भी WhatsApp par full DP लगाना चाहते हो बिना क्रॉप किए, बिना कोई एप्लीकेशन डाउनलोड किए, बिना किसी झंझट के, अगर आप भी ये काम करना चाहते हो तो आप बिल्कुल आसानी से कर सकते हो। दोस्तों, आपने देखा होगा, आप लोग थ्री डॉट पे क्लिक करते हो, प्रोफाइल पे जाते हो और यहाँ से गैलरी से कोई भी फोटो लेते हो इस तरीके से, तो जो फोटो होता है उसको आप पूरा नहीं लगा पाते हो। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होगे, ये जो फोटो है यहाँ पर पूरा नहीं लग पा रहा है। अगर मैं इसको ऊपर करूंगा तो ये आधा हिस्सा लगेगा ऊपर का, या फिर मैं नीचे करूंगा तो ये फोटो का आधा हिस्सा नीचे का लगेगा। मतलब यहाँ पर पूरा हिस्सा नहीं लग पाएगा, या फिर नीचे का हिस्सा लग पाएगा या फिर ऊपर का हिस्सा लग पाएगा। लेकिन यही फोटो को मैं आपको पूरा हिस्सा लगा करके दिखाऊंगा बिना क्रॉप किए, बिना कोई एप्लीकेशन डाउनलोड किए। अगर आप भी WhatsApp par full DP लगाना चाहते हो बिना किसी क्रॉपिंग के, तो इस वीडियो को पूरा देखते रहिए। आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, बिल्कुल आसान तरीका बताऊंगा जिसकी मदद से आप लोग WhatsApp par full DP लगा सकते हो इजीली तरीके से। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आप सभी को बता देता हूं कि ये काम आप किस तरीके से कर सकते हो।
दोस्तों
वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक करना, लाइक के बटन पर क्लिक करके लाइक करना बिल्कुल फ्री होता है, तो लाइक के बटन पर क्लिक करके वीडियो को लाइक जरूर करना। अगर आप चैनल पे नए हैं तो यहाँ पर सब्सक्राइब करना, घंटी को दबा लेना और पे सेलेक्ट कर लेना। ये काम बिल्कुल फ्री होता है। इसका फायदा ये होगा कि जब भी मैं कोई भी नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा और आप कुछ नया सीख पाओगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कमेंट सेक्शन मिल जाता है, यहाँ पर आके आपको एक कमेंट करना है इस वीडियो से रिलेटेड कि ये वीडियो आपको कैसा लगता है, तो कमेंट एक जरूर करना, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, WhatsApp पे फुल डीपी लगाने के लिए आपको सबसे पहले अपने गैलरी में आना है इस तरीके से। यहाँ पर गैलरी में आने के बाद आप जिस भी फोटो को लगाना चाहते हो उस फोटो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैंने एक फोटो को सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको एक एडिट, एडिट का ऑप्शन मिलता है। हो सकता है आपके मोबाइल फोन में पेंसिल का ऑप्शन मिले तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। मेरे मोबाइल फ़ोन में एडिट का ऑप्शन मिला है तो मैंने एडिट पे क्लिक किया है। उसके बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, लेकिन यहाँ पर आपको क्रॉप एंड रोटेट पर क्लिक करना है। क्रॉप एंड रोटेट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके के ऑप्शन आ जाएंगे। दोस्तों, यहाँ पर आपको एक रोटेट का ऑप्शन मिल, मिलेगा। हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन में रोटेट का ऑप्शन यहाँ पर मिल सकता है या फिर ऊपर की साइड मिल सकता है। मेरे मोबाइल फ़ोन में यहाँ पर मिल रहा है तो मैं यहाँ पर मैं रोटेट पर क्लिक करूंगा। देख सकते हो मैंने इस फोटो को रोटेट कर लिया है। उसके बाद आपको करना क्या है कि यहाँ से सेव कर लेना है, ठीक है। इस तरीके से इस फोटो को सेव कर लेना है।
उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, फोटो पे एक बार क्लिक करना है इस तरीके से और इस फोटो का आपको स्क्रीनशॉट लेना है कुछ इस तरीके से, जैसे कि यहाँ पर मैंने लिया हुआ है। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, बैक आना है। बैक आने के बाद आपको अपना WhatsApp ओपन करना है। WhatsApp ओपन करने के बाद थ्री डॉट पे क्लिक करना है, सेटिंग्स पे जाना है। सेटिंग्स पे जाने के बाद आपको गैलरी से वही वाले फोटो को सेलेक्ट करना है जो आपने रोटेट किया हुआ है। देख सकते हो मैंने उस फोटो को सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद नीचे आपको एक रोटेशन का ऑप्शन मिलता है, रोटेट का फिर से ऑप्शन मिलता है। आपको इस तरीके से क्लिक करते रहना है जब तक ये फोटो अपना सही पोजीशन नहीं ले लेता है। यहाँ पर फोटो सीधा हो गया है तो यहाँ पर मैं डन पे क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों देख सकते हो मैंने डन पे क्लिक कर दिया है और यहाँ पर देख सकते हो जो मेरा फोटो है वो एकदम फुल लग चुका है, बिना किसी क्रॉपिंग के, बिना कोई एप्लीकेशन डाउनलोड किए। तो इस तरीके से आप आसानी से WhatsApp par full DP लगा सकते हो बिना किसी झंझट के। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर से करना। चलिए दोस्तों मिलते हैं कोई अगली वीडियो में, जब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Take care and good bye.